असलाम अलेकम विवाज आज फिर मैं आपके लिए जबर्दस वीडियो लेकर आया हूँ आज मैं आपको बताऊंगा किसी भी गाड़ी की एरप्रेस कैसे इंस्टॉल किया जाते हैं यह आपको वाटर यानि के रेन में आपको पोट्रक्ट करता है मिरर को ठीक है बहुत जबर दरस चीज है गाड़ी की लुक भी बड़ी जबर्दस हो जाती है इससे जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन से गुजारे चाहर सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और मस्यदार आपको वीडियो देखन सब्सक्राइब को बताता हूं यह बॉक्स है रिप्रेस का इसके अंदर आपको एक क्लिप का पैकेट मिलेगा चार रिप्रेस मिलेंगे और एक कैमिकल लगा हुआ टीशू पेपर मिलेगा ठीक सबसे पहले आप गाड़ी को साधा टीशू पेपर के साथ साफ करें जिस तरह के वीडियो में दिखा रहा हूं आपको ताकि इसको पर डस्ट गहरा को लगी हुए तो वह खत्म हो जाए लगाने का बहुत ही अच्छा तरीका है बहुत ही जबर्दस चीज आई है बहुत ही मज़े की चीज आई हुआ हुआ है चले आके बढ़ते हैं यह देखें यह वह कैमिकल लगा हुआ है जिससे सिप्रेट कहते हैं लोगों ने पालश बगार लगाई हो गाड़ी में तो वह एरप्रेस अच्छा पकड़ नहीं करता जो टेप लगी होती है डबल टेप इसलिए आपने इसको लगाना बहुत ज़रूरी होता है बाद वका प्रेश करना उसके बाद हम यह आपके पैकेट में नजर आ रहे हैं जो इसको लॉक है यह क्लिप इसको बोल सकते हैं पर प्रेस के डूर के साथ ठीक है अब मैं आपको यह देखें यह सबसे पहले यह देखें जो मिरर के टॉप वाली जो रवर्ड है उसके उपर इसको पेश करना है इस तरीके सा ठीक है यह आपको सामने आपको दखा रहा है यह देखें ठीक है फ्रंट डॉर के हमने यह दोनों क्लिप इंस्टॉल कर अब देखें बैक पर डॉर में भी आपको बता रहा हूं सेम इसी तरह आपने करना ठीक है यह देखें यह क्लिप हमारे इंस्टॉल तो इससे तरह एरप्रेस की पकड़ जाला जाती जब आप स्पीड में जा रहे होते हैं तो एरप्रेस आपके उतरने वाली जो कोशिच हो है वह आपके होल्ड के साथ बिलकुल मैच होने चाहिए क्योंकि आपने इसको पर लॉक इंस्टॉल करना है प्लास्टर के छोड़ चोड़ दिये जाते हैं वह आपने लगाने होते हैं इसके साथ और इसके नीचे डबल टीप होती है डबल टीप ने अपना काम करना है लॉ यह देखें यह अल्मोस्ट हमारे जो होल हो मैच कर चुके हैं नीचे वाले क्लिप के साथ ठीक है अब इसी तरह आपने फ्रंट डूर वाले लाग जो आना वह आपने होल मैच करने हैं बिल्कुल इसी तरह जिस तरह हमने बैक डूर साथ मैच किया है यह देखें ठीक हो गया इसी तरह आपने दूसरा लॉक भी जो फ्रंट डूर वाला उसको भी आपने थोड़ा सा पकड़ कर यूं इस तरीके से आपने मैच कर लेना ठीक है लो यह इनकी सैटिंग बिल्किल ठीक हो गई है अब हम चलते हैं इसकी डबल टेप के ऊपर से रैप उतारते हैं यह देखें आपके सामने आपने डबल टेप से रैप उतार लिया अब इसको आपने बड़े अच्छे तरीके से पेस्ट करना है बस यह कुछ ही करें कि गाड़ी का डूर गिल्ला नहीं होना चाहिए ठीक है बिल्कुल होल आपने बिल्कुल आपने मैच करने के जावाद इसको उपर आच्छे तरीके से पेस्ट कर देना किसी भी गाड़ी में इंस्टॉल कर सकते हैं इसी तरीके से इंस्टाल होते हैं जो इसा होती है रही बार क्लिप कर सीदी इसी इसी भी वह डबल टीव कुटिया वह ऐसे लग जाता है उनकी मसबूती दरह कम होती ह जाँ वह जाएदा होती है दूसरे लुजाओं गृप बहुत मजबूत होती यह देखें आपके सामने आप यह लगाने लगें हैं ठीक है यह देखें जिस तरह बॉनट में लाख नहीं होते इसी तरह इन चीजों में भी यह लाक होते हैं यह देखें आपके सामने लोगा बड़ी मजबूती से यह लाग लगते हैं और उपर से आपने जो करूम के उपर टेप सी लगाई होती है पेपर सा उसको आपने उतार देता है अब इसी तरह हम बैक डूर वाले दर्वाजे को इसास से देखेंगे और उसके रिप्रेस को आपने डबल टी उतार कर इस तरह आपने अराम से इसको मैज करके आपने लगा देने इसका लेवल आपने बिल्कुल देखना है लेवल बिल्कुल सेम होना चाहिए आपका लेवल अगर पीछे उआए तो थोड़े से बुरे लगते हैं ठीक है यह देखें बिल्कुल पर्फेक्ट होगया हर अब आपने लाग को देख नहीं देखना है इसको म्यशरोया को परना है अगर आपके लाग थोड़ेशा अवल दीचिस वाले पीचे और देखना है लुवल लग आपको फिर बताता हूं यह लाग आपने ध्यान से लगाने हैं बड़े मजबूती से लगते हैं यह आपका लाग नहीं कुलना चाहिए क्योंकि रस्ते में अगर स्पीड में जा रहा है तो यह उतर भी जाते हैं कि एगर यह लाग आपके अच्छारीके से लगया हूंगें यह अब बना देखनें यह लग चुका है और दूसरा लाग घनाते हैं यह थितने डिडूब्स कि उन दिए रहा है कि देघ्दा आप लोगों को फाइदा है हो सके हूं यह देखें यियु देखें कि यह AJ वी-लाग चुका ह कि का तो जिसलूफ का थेंगा तो है कि देख्या मेरे प्रेश्ट जो है वह इंस्डॉल हो चुक्य है अंहीं काड़ण गया फ deg İ तब तक इले लाफेद